तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में बोल रहे थे कि भाई माइनिंग करो माइनिंग करो, तो मैंने सोचा कि यार माइनिंग करते हैं। तो अभी आप मेरे कोऑर्डिनेट्स देख सकते हैं, ज़मीन के कितना नीचे आ चुका हूँ मैं माइनिंग करते करते। और मैंने मतलब आज दो घंटे तक लगातार माइनिंग की है, ये आपको अभी बाद में पता चलेगा। तो यहाँ पे वैसे मैं डायमंड के लिए माइनिंग कर रहा था, क्योंकि मतलब ज़्यादा नीचे चल जाते हैं ना ज़मीन के, और जब ये ऐसा स्टोन आ जाता है ब्लैक कलर का, तो तब जाके इसी में डायमंड मिलता है और रेड स्टोन डस्ट भी मिलती है। तो इसलिए मैं यहाँ पे आके माइनिंग कर रहा हूँ इतना नीचे। ये देख लो आप मेरे कोऑर्डिनेट्स जो मतलब माइनस पचपन है ना बीच वाली, तो इतना नीचे आ चुका हूँ मतलब मैं। तो भाई साहब यहाँ पे दोस्तों देखो कि मतलब जो बात मैंने सोची थी ना वो बात सच निकली, मतलब डायमंड के ब्लॉक मिल गए मुझे यार। वैसे यार ये लगातार मिलते रहे तो अच्छा रहेगा। इधर एक और है, चलो यार यहाँ पे ये वाला कैसा आएगा। ओके, तो अपने बैग में जगह नहीं है, मैं सोच रहा था कि आ रहा क्यों नहीं है। चलो तो टोटल हमें चार डायमंड मिल चुके हैं यार। इधर आगे और कट करना चाहिए क्या स्टोन, इधर और भी डायमंड मिल सकते हैं यार। तो दोस्तों यहाँ पे पहली बार आज मतलब मुझे डायमंड मिले हैं माइनिंग करते हुए, ठीक है ना। इससे पहले तो एक बार मुझे पहले डायमंड मिले थे, तब तो वो एक विलेज पे मिले थे। तो अच्छा है यार, अब मेरे समझ में आया कि मतलब माइनिंग करने से भी डायमंड मिलता है यार। पहले मैंने काफ़ी माइनिंग की, लेकिन वो सारी मैंने ऊपर की थी, और इस बार मैं काफ़ी नीचे आया हूँ ज़मीन के, तो इसलिए मिला है यार डायमंड। तो दोस्तों एक दो भाई लोग कमेंट में बोल रहे थे कि मैं क्रिएटिव लगा के खेल रहा हूँ, तो यहाँ पे ऊपर जो एक अचीवमेंट हुआ है ना, अभी मुझे डायमंड मिला उसका अचीवमेंट हुआ है, पहली बार मिला है क्योंकि मुझे, तो इससे आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि मैं मतलब क्रिएटिव लगा के नहीं खेल रहा, जो खेल रहा हूँ रियल खेल रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि अचीवमेंट रियल में होते हैं ना कि मतलब क्रिएटिव में। इतनी मेहनत ही नहीं करनी पड़ती यार अगर अब हम लोग क्रिएटिव लगा के खेलते तो। अब दोस्तों यहाँ पे एक बात है, डायमंड तो मुझे पहले भी मिले थे, लेकिन वो विलेजर के चेस्ट में मिले थे, ठीक है। और अभी मुझे माइनिंग करते हुए डायमंड का ब्लॉक मिला है, इसीलिए ये अचीवमेंट हुआ है। तो यहाँ पे रेड स्टोन डस्ट भी है यार, चलो यहाँ पे से रेड स्टोन डस्ट भी ले लेता हूँ मैं। काफ़ी सारे ब्लॉक दिखाई दे रहे हैं भाई। तो यार दोस्तों एक बात तो सही रही कि मतलब मैं इतना नीचे आके माइनिंग किया ना, उसमें कुछ तो फ़ायदा हुआ यार। पहले तो मैं मतलब कट किए जा रहा था और कुछ भी नहीं मिल रहा था, तो मैं सोच रहा था कि यार फालतू में मैंने इतनी माइनिंग की, लेकिन अब जाके मुझे लग रहा है कि यार नहीं, जो मेहनत की ना उसका फल ज़रूर मिलेगा। तो वही हुआ मेरे साथ में। यहाँ पे एक और ब्लॉक है अभी तक, ये भी ले लेते हैं यार। मेरे मतलब बैग में आप लोग देख लो बिल्कुल भी जगह नहीं रही है, क्योंकि मैंने इतना ही ये स्टोन स्टोन सब कुछ कट कर लिया है। इतनी देर हो गई आखिर मुझे तो बैग तो फुल होना ही था। तो दोस्तों ये नीचे की साइड में जो ब्लॉक दिखाई दे रहा है ना, ये शायद अब ऐसा ब्लॉक आ चुका है जो मतलब टूट नहीं सकता है।
यहाँ से रेड स्टोन डस्ट तो मैं ले लेता हूँ और उसके बाद में देखो इसको भी कट करने की ट्राई करेंगे। यार अपने बैग में जगह नहीं है क्योंकि एक स्टैक तो चौंसठ का हो चुका है रेड स्टोन डस्ट का। चलो तो यहाँ पे ये स्टोन जो नीचे है ना ये तो टूटेगा नहीं। यहाँ पे एक टॉर्च लगाई है मैंने क्योंकि कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। चलो तो सारी रेड स्टोन डस्ट तो ले लिए। और ये देखो ये टूटेगा नहीं यार दोस्तों, मतलब ये माइनक्राफ्ट में ऐसा सुना है मैंने कि हम जब नीचे जाते हैं माइनिंग करते हुए तो लास्ट का जो मतलब वो रहता है ना स्टोन, वो यही रहता है, ये टूटता नहीं है जल्दी से। अब इसके बाद में अगर इसको हम तोड़ देंगे, इस स्टोन को, ये जो कुछ भी है ये, तो इसके बाद में क्या आएगा मुझे नहीं पता, लेकिन सब लोग बोलते ही है कि ये लास्ट है, इसके बाद में कुछ भी नहीं है माइनक्राफ्ट में, ये सबसे नीचे का स्टोन है। तो चलो यार वैसे भी वो टूट नहीं रहा है तो उसको तोड़ के क्या फ़ायदा, फालतू में टाइम बर्बाद करना है, तो इसीलिए मैं तो और माइनिंग कर लेता हूँ। अब दोस्तों देखो अभी जब मैं ऊपर की साइड निकलूंगा ना, मतलब घर के लिए जब मैं जाऊंगा, तब आप लोग देखना कि मैंने मतलब कितनी माइनिंग की है, आपको खुद को पता चलेगा। मतलब मैंने काफ़ी सारे कमरे बना दिए, रूम बना दिए बड़े-बड़े माइनिंग कर करके। तो ये तो सबसे नीचे वाला है, इसके ऊपर एक और आएगा और उससे ऊपर एक और आएगा और फिर हम घर के लिए निकलेंगे। देखना अभी। अब मैं बस थोड़ा सा ये और माइनिंग कर लूँ, मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ी रेड स्टोन डस्ट मिल जाए या फिर डायमंड मिल जाए, लेकिन अब नहीं मिला है, वो चार ही मिले बस मुझे। चलो तो अब निकलते हैं यार दोस्तों, वैसे भी क्या काफ़ी टाइम हो चुका है, ज़्यादा लालच करना भी सही नहीं है। तो अब देखो ये एक रूम तो मैंने नीचे बना दिया माइनिंग करके, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे देखो ये एक और रूम बना रखा है मैंने, यहाँ पे दो हो गए। तो ये इतनी दूराई में मैंने मतलब माइनिंग की थी, आज की है ये, पहले की नहीं है। आज मैंने मतलब एक जगह से कट करते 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 मैं ज़मीन के ऐसे मतलब नीचे आया, फिर एक रूम बनाया मैंने, वहाँ पे माइनिंग की, फिर उसके बाद और नीचे गया सीधा, फिर माइनिंग करना शुरू किया, फिर रूम बन गया, फिर नीचे गया और फिर रूम बन गया, तो ऐसा हुआ है। तो ये देख लो, मतलब दो रूम देख लिया आपने। अब देखो ये तीसरा वाला आ गया है भाई। अब यहाँ पे देखो ये तीसरा वाला रूम आ चुका है, यहाँ पे भी मैंने माइनिंग की, इसलिए टॉर्च वॉर्च सब लगा रखी है। अब इससे भी ऊपर हम लोग चलते हैं यार, ऊपर जाने में क्या हो रहा है, ये देखो ये सीधा रास्ता दिख रहा है ना, इसी से मैं आया था। अब दोस्तों आप लोग बताओ कि मतलब मैंने इतनी देर माइनिंग की, वो बात सच निकली ना, मतलब कि यार इतनी माइनिंग की है तो दो ढाई घंटे तो लगे ही है मुझे यार, सीधी सी बात है। क्योंकि मैं मतलब आयरन की पिकेक्स कम काम में लेता हूँ, मैं स्टोन की काम में लेता हूँ यार, क्योंकि आयरन वैसे ही कम है मेरे पास में। हालांकि मैं लेकर आता हूँ आयरन की पिकेक्स एक बना के, लेकिन वो सिर्फ इसलिए कि मतलब जैसे कुछ भी ऐसा मिल जाए जो आयरन की पिकेक्स से ही मिले हमें, तो इसलिए वो रखनी पड़ती है। अब देखो ये एक और ऊपर रूम आ चुका है, ये फोर्थ नंबर का आ चुका है शायद, मुझे ठीक से याद नहीं रहा। तीन तो नीचे चले गए और ये हाँ फोर्थ नंबर का ही है, और ये लास्ट वाला है। अब बस इससे हम घर से बाहर निकल जाएंगे। अब अभी मुझे याद नहीं है कि इसमें से मतलब बाहर जाने का रास्ता कहाँ से है, तो ऊपर की साइड में ही तो देखना पड़ेगा एक बार, हर तरफ घूम के देखते हैं। इतनी दूराई में मैंने माइनिंग की है यहाँ पे, ये सबसे बड़ा रूम बनाया था मैंने ज़मीन के अंदर। यार किधर की साइड में है अपना मतलब बाहर निकलने का, ओके चलो यार ये रास्ता मिल चुका है, तो थोड़ी बहुत टॉर्च मैं ले लेता हूँ यार दोस्तों, वो इसलिए कि मतलब यार टॉर्च काम आएगी आगे भी मेरे। और यहाँ पे टॉर्च इतनी भी ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं स्टोन लगाता जाता हूँ और ऊपर की साइड में बढ़ते जाते हैं। अब आप लोग देख लो कि कितना मैंने मतलब कट किया है ये स्टोन सब कुछ। तो दोस्तों आ, यहाँ पे आप लोग देखो कि मतलब जो बीच की कोऑर्डिनेट्स है ना, ये पचपन छप्पन सत्तावन चल रही है, ये मतलब इतना पीछे चली गई थी, मतलब मैं ज़मीन के इतना नीचे चला गया था यार, क्योंकि मैंने सुना था कि मतलब जब माइनस पचास पे चले जाते हैं ना तब जाके मतलब डायमंड या रेड स्टोन डस्ट ऐसे कुछ ये मिलता है, तो इसलिए मैं इतना नीचे गया था माइनिंग करने के लिए। तो चलो यार अभी मैं घर से मतलब घर के लिए निकल गया हूँ, वहाँ से गुफा में से निकल गया हूँ बाहर, और अभी रात का टाइम हो रहा है वैसे तो, तो इसलिए जल्दी से घर में चलते हैं, क्योंकि अगर एक एक ज़ॉम्बी भी फूट गया ना पास में आके तो सारी लूट भी बिखर जाएगी यार। चलो अब ज़ॉम्बी जो कुछ करे बाहर, मतलब फूटे टूटे कुछ भी करे, मुझे कोई मतलब नहीं है, मैं आ चुका हूँ घर में। तो दोस्तों आप लोगों ने कहा तो मैंने माइनिंग की और उससे मुझे फ़ायदा भी हुआ, मुझे डायमंड भी मिला और साथ ही साथ रेड स्टोन डस्ट भी मिली, ठीक है। तो अच्छा खासा फ़ायदा हो गया, आप लोगों ने सही बताया था कि माइनिंग किया करो। तो उसके बाद में मैंने एक बात और सोची कि यार फर्नेस को मैं मतलब कोल से चलाता हूँ, तो कोल इतना ज़्यादा मिलता नहीं है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि यार अगर लावा से फर्नेस को चलाए, मैंने सुना है कि मतलब लावा से भी फर्नेस चलते हैं, तो वो बात सही है या गलत है मुझे नहीं पता, लेकिन वो तो बाद में ट्राई करेंगे, फ़िलहाल उसके लिए लावा चाहिए था। तो यार इसीलिए फिर उसके बाद मैं यहाँ पे नेदर पोर्टल पे आया, क्योंकि मतलब लावा यहाँ पे काफ़ी सारा मैंने देखा था, वैसे वहाँ पे भी देखा था अपने घर के आसपास भी, लेकिन वहाँ पे मैं सोचा कि यार उससे बढ़िया यहीं पे ले लेते हैं लावा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लावा है यार, तो आसानी से आ जाएगा। लेकिन ये चूरन जैसे ये क्या है यार, ये मतलब फालतू में परेशान कर रखे है यार, आत्मा दुखी कर दी इन लोगों ने मेरी। अब इसके अंडे बच्चे और आएंगे, देखो गया वो तो यार एक तो लावा की तरफ गया था, तो यहाँ से तो लावा नहीं आ रहा यार दोस्तों। देखो ये क्या ऊपर से आएगा लावा, इस तरह से तो नहीं आएगा। और इधर की साइड में भी लावा है, ये आ सकता है, ये मुझे पता है कि ये अगर मैं बकेट में भरूंगा तो ज़रूर आएगा, लेकिन इस पे जाना मुश्किल लग रहा है मुझे। मुझे लग रहा है कि अगर इसके पास भी मैं गया ना तो गलती से मैं लावा में ही गिरूंगा। फिर साथ ही साथ ये आग के गोले चलाने वाले, और ये भी आग के गोले चलाते हैं ना, तो एक गोला पड़ते ही डायरेक्ट मैं औंधे मुंह जाके मतलब लावा में गिर जाऊंगा, वो भी डर लग रहा है मुझे। तो यार दोस्तों धीरे धीरे मतलब मैं ये कट करता जा रहा हूँ और देख रहा हूँ कि मतलब किसी तरह से लावा आ जाए तो यार देखें। तो यार पीछे से मतलब मैं कर ही रहा था यार, मतलब जाने की तैयारी, लावा को लेने की तैयारी, लेकिन पीछे से किसी ने आग का गोला चला दिया यार, और बस वही ऊंधे मुंह जाके गिर गया यार उसमें, और क्या है। तो लावा वावा मतलब कुछ नहीं मिला, ये है कि मैं लावा में नहा के ज़रूर आ गया हूँ।
मतलब वहाँ के जो मॉब्स होते हैं ना, वो भी मुझे ये बोल रहे थे कि भाई लावा थोड़ा सा मत लेके जाओ, तुम्हें हम पूरा नहला के भेजेंगे। तो इसलिए अच्छी तरह से नहला के भेजे हैं मुझे अब। तो दोस्तों लावा से फर्नेस चलाने का जो कुछ मैंने सोचा था वो मैंने फिर ये सोचा कि यार ये सब कुछ बाद में करेंगे, फ़िलहाल एक काम करते हैं कि अपने पास में जो लाइब्रेरियन है वो काफ़ी कम है, तो उनके लिए मैं मतलब लेक्ट्रन बना लेता हूँ, उनकी जो मतलब वर्क बेंच है वो, और जिससे कि ताकि मतलब वो लाइब्रेरियन ज़्यादा हो जाए अपने पास में। तो इसलिए मैंने बुक बनाई है, बुक से बुक शेल्फ बनाई है और अभी मैं मतलब लेक्ट्रन बना रहा हूँ, ठीक है। मतलब काफ़ी सारी बना लेंगे यार ये। तो ये देखो ये वाला जो मतलब है अचीवमेंट है ये भी हो चुका है लाइब्रेरियन वाला। अब यार दोस्तों अब आप लोग देखकर बताओ, आप लोग वीडियो देख रहे हो तो बताओ मैं क्रिएटिव लगा के खेल रहा हूँ क्या, बताओ आप ही सच्चाई। नहीं खेल रहा ना, सीधी सी बात है यार, मतलब रियल खेल रहा हूँ। तो यहाँ पे अभी यार मुझे किस चीज़ की ज़रूरत पड़ रही है, मुझे और मतलब इलेक्ट्रॉन बनानी है, अभी तो टोटल तीन ही बनी है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये बनानी है मुझे वुड स्लैब, ओके। तो ये मैंने बना लिए चौंसठ, और अब देखते हैं, ओके ओके यार अब तो अपने पास में चार इलेक्ट्रॉन बन चुकी है। तो दोस्तों अब मतलब अपने पास में लाइब्रेरियन है ना काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे, मतलब मैं उनके लिए वर्क स्टेशन इतने ज़्यादा लगा दूंगा ताकि मतलब अपने पास में लाइब्रेरियन ज़्यादा हो जाए। अभी तक अपने पास में और विलेजर है और लाइब्रेरियन भी दो तीन है, लेकिन अब मैं सोच रहा हूँ कि यार और ज़्यादा इनको कर लेते हैं, मतलब बढ़ा देते हैं इनको। और मैं एक बात बताऊँ, जो मेरे विलेजर मतलब डिस्पॉन हो रहे थे, गायब हो रहे थे, गोलेम भी गायब हो रहा था, वो जो मतलब सारी प्रॉब्लम आ रही थी दोस्तों, वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। मतलब कि मुझे समझ में आ चुका है कि आखिर विलेजर क्यों डिस्पॉन होते हैं, गोलेम क्यों डिस्पॉन होता है। और दोस्तों इसका तरीका मतलब किसी ने मुझे बताया नहीं, मतलब सब अलग-अलग चीज़ें बता रहे थे और जो लास्ट में निकला ना वो एक अलग ही बात निकल गई यार दोस्तों। तो अगर आप लोगों को भी जानना है कि मतलब विलेजर और गोलेम डिस्पॉन क्यों होते हैं और उन्हें हम कैसे रोक सकते हैं, तो अगर आप कहोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा उसके लिए, बिल्कुल आसान चीज़ है। लेकिन अभी मैं इस वीडियो में तो नहीं दिखा रहा हूँ वो बात, लेकिन हाँ ये है कि अब मेरे जो विलेजर है और गोलेम है वो डिस्पॉन होना बिल्कुल बंद हो चुके हैं। जितने रहते हैं उतने ही रहते हैं, बाद में जब मैं दोबारा ऑनलाइन आता हूँ एक भी कम नहीं हो रहा अब। और मतलब कि दोस्तों मतलब मैं इतना सब कुछ सोच रहा था कि इनका घर बुरा बनाया मैंने, मतलब विलेजर कुछ भी ऐसा, मैं काफ़ी बातें सोच रहा था कि यार, लेकिन ऐसा कुछ नहीं निकला लास्ट में। एक बात मेरे समझ में आई और वही बात सच निकली, और उससे मतलब कि विलेजर डिस्पॉन होना बंद हो गया यार। क्या क्या दिमाग में मतलब आइडिया लगा रहा था, घर को सही कर रहा था। अगर इनके लिए बिल्कुल मतलब कैसा भी घर बना दो ये डिस्पॉन नहीं होंगे यार। ये बात एक गलत रहती है कि इनको घर अच्छा चाहिए, ये है वो है, ऐसा कुछ नहीं होता है। बस ये है कि गोलेम और विलेजर के डिस्पॉन होने का एक कारण था, और वो भी बिल्कुल छोटा सा, कि मतलब कि वही बात हो गई कि मतलब खोदा पहाड़ और निकली चुईया, वही बात हो गई मेरे साथ में। तो एक छोटी सी बात थी, वही मैं नहीं कर रहा था, इसी वजह से ये लोग मतलब डिस्पॉन हो रहे थे। तो बस अब ये डिस्पॉन होना बंद हो चुके हैं।
तो अगर आप लोग कहोगे तो वीडियो आ जाएगा आपके लिए, आप कमेंट में बता देना मुझे अगर आपको भी जानना है। तो दोस्तों अभी लाइब्रेरियन के लिए मैंने इलेक्ट्रॉन लगा दिए, मतलब कि अब अपने पास में काफ़ी सारे लाइब्रेरियन हो जाएंगे। और यहाँ पे देख लो दोस्तों कि मतलब अब जब मेरे विलेजर और गोलेम डिस्पॉन होना बंद हो गए हैं ना, तो अपना जो ये विलेजर का घर है इसमें ना दो दो गोलेम हो चुके हैं। मतलब एक पहले से था, ये भी मतलब विलेजर ने स्पॉन करवाया था, और ये दूसरा है, ये भी विलेजर ने स्पॉन करवाया है यार। तो अब ना गोलेम की कमी है ना विलेजर की कमी है। धीरे धीरे अब ये लोग बढ़ते जा रहे हैं और अब ऐसी दिक्कत नहीं है जैसी पहले थी यार। ना तो पहले तो मैं सोचने लगा था कि यार आखिर ये मतलब डिस्पॉन क्यों हो रहे हैं। तो ये देखो काफ़ी सारे विलेजर बन चुके हैं दोस्तों। अब दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि आपको याद ही होगा कि मैंने ये शुगर केन फार्म बनाया था, लेकिन यार ये शुगर केन फार्म है ना, ये बिल्कुल बेकार है यार। मतलब मैंने इसको ठीक से बनाया, अच्छी तरह से बनाया, सब कुछ सोच समझ के बनाया, लेकिन इसमें मतलब मैं एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा इसमें से शुगर केन मुझे मिलती है पचास या साठ, बस उससे ज़्यादा नहीं मिलती। तो मैंने सोचा कि यार क्या ये क्या बनाया है यार, कैसा शुगर केन फार्म है यार, इससे अच्छा तो मतलब मैं जो मेरा अंदर वो जुगाड़ बना हुआ है ना घर के अंदर, उसमें इससे ज़्यादा शुगर केन मिल जाती है। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि यार इसको तोड़ो यार, ये मतलब गलत बन गया या फिर बेकार बन गया, क्योंकि इसमें ज़्यादा शुगर केन मिल भी नहीं रही, तो इसलिए मैं इसको अब तोड़ रहा हूँ। फिर उसके बाद बाद में हमें ना दोबारा बड़ा शुगर केन फार्म बनाएंगे और फिर देखेंगे, क्योंकि यार मुझे दोस्तों ये भी लग रहा है कि मैंने ये ना थोड़ा छोटा ही शुगर केन फार्म बनाया था, इसी वजह से भी शायद मुझे लग रहा है शुगर केन कम मिल रही है मुझे। और इसको रखने से कोई फ़ायदा भी नहीं है, पहली बात यह भी है यार कि मतलब इतनी इतने इसने जगह भी घेर ली और फिर मिल रहा भी कुछ भी नहीं है, तो इसलिए मैं इसको तोड़ रहा हूँ यार, दोबारा बनाएंगे बस अब हम। तो दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि मतलब मैंने लाइब्रेरियन इतने ज़्यादा क्यों किए, क्योंकि यार देखो लाइब्रेरियन अगर अपने पास में ज़्यादा रहते हैं ना, तो फिर उसके बाद में हमें जिस बुक की ज़रूरत रहती है वो सब ये लाइब्रेरियन ही ट्रेड करते हैं, तो इसलिए लाइब्रेरियन मैंने ज़्यादा कर दिए ताकि कोई ना कोई तो अच्छी बुक सेल करे। जैसे कि कोई सिल्क टच सेल करता है, कोई कौन सी कोई कौन सी, मुझे नाम याद नहीं है ज़्यादा का, लेकिन हाँ अलग अलग तरह की बुक सेल करते हैं। उसी वजह से मतलब हम उनको मतलब अपने जो भी ये रहती है यार स्वॉर्ड रहती है और जो कुछ रहता है इन पे लगाते हैं और फिर हमारी ये मतलब स्वॉर्ड ये सब कुछ मजबूत होती है, इतनी मुझे जानकारी है, तो इसलिए मैंने ये मतलब लाइब्रेरियन ज़्यादा किए है अपने पास। तो यार गाइस अभी जो शुगर केन फार्म है उसको मैंने पूरी तरह साफ़ कर दिया है, सिर्फ पानी रह गया है यहाँ पे। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आज के ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू Gameplay में, तब तक के लिए गुड बाय।